कान्फरेंस जो है वो एक छोटी सी ग्रिफिंग होगी मैंने कहा कि ये तो मैं ये क्लारिफिकेशन पहले ये कह रहा हूँ कि दिलबाग साहब हमारे जो डिजीपी साहब है उनकी वो इस प्रेस का स्वेंड अराश्वेंड एक केस जो उनीस सो नब्य में 21 मई को हमारे जो मीरवाइज थे फारुक साहब उनकी निधन हुआ टेरिस्ट के हाथ फिजबल मुजाहिदिन टर्रिस्ट के हाथ हुआ था और वो केस पॉलिस्टेशन नगीन में इसकी केस रेजिस्ट्रेशन हुई थी बाद में वो केस पॉलिस्टेशन नगीन से सीबी आई को ट्रांसफर कर दी गई सीबी आई की केस नंबर बगारा हमने आपको एमेल के जरिये बता देंगे तो वो एक लंबा सा नंबर होता है और वो केस इन्वेस्टिकेट करने के बाद सीबी आई ने स्पिसल डेजिकनेटेट टाडा कोट जो दिल्ली में है वहाँ पे उन्होंने एक कातल को एक अक्यूस्ट को सजा दिलवाया उसमें कन्विक्शन हुई कोट ने उसको लाइफ सेंटेंस कर दिया उसको उमर के उसके खिलाफ जो है गोसित कर दिया गया इन्वेस्टिकेशन के दोरान ये पाया गया कि इसमें पांच अक्यूस्ट थे तो पांच अक्यूस्ट जो थे उसकी गिरोह का जो कमैंडर था वो था अब्दुल्ला भंगरू पर जब केस ट्राइल हुआ इन्वेस्टिकेशन के बाद सिर्फ एक बंदे को पकड़ा गया था वो था आयूगडार तो आयूडार के खिलाप लंबा केस चला और केस जो है एफायार नंबर 61-1990 ओरिजिनल पुलिश्टेशन नगीन का वो केस जाके 2009 में खतम हुआ यानि कि कम से कम 10 साल उसको लग गए नो साल लग गए उसको टाडा कोट में जब कन्विक्शन हुई आयूडार को लाइफ सेंटेंस हो गया और बाकी चार जो थे वो जब ट्राइल में गए तो वो चार लोग भगोडे थे उसमें जो में गिरों का जो लीडर था अब्दुला बंगरू वो ट्राइल के दोरान एंकाउंटर में मरा गया यानि कि चार लोग जो है इंगलिश में जैसे कहते हैं कि देवरन देरान सो अब्दुला बंगरू who was found to be the leader of the team he was killed in an encounter subsequently रह्मान शिगन करके एक और accused था वो भी मरा गया encounter में उसके बाद दो बंदे जो है वो बागने में काम्याब रहे उनका नाम है जावेद भट और आयूब भट जावेद भट जो है अजबल खान है उनका कोड ने लेट हबिबला भट रेजिडेंट अफ सोलिना वाला दूसरा जो है वो जोहर रहमद भट कोड बिलाल और यह लेट महमद रमजान भट के बैटे हैं यह भी बट महलू के रहने वाले पहले वाले जो है वो नटीपुरा स्रिनगर के हैं अब जैसे टिपिकली कहते हैं कि पाकिस्तान भाग गए फिर नेपाल भाग गए नेपाल में पोकरा में काफी दिन चिपके रहे इधर उधर तो आज उनको पकड़ा गया है और CBI टीम जो है उनको प्रोक्लेम राफेंडर्स की नोटिस लेके दिली से आई है और उनको एरासत में ले लिया है अब वो देव कोट ने भी उसको अपहुल्ड करा है तो आई उडार जो है वो वो रिमेन फर इस रेस्ट फिस लाइफ इस लाइफ इजेल अभी बाकि जो यह दोनों पकड़े गए हैं जो भगडे थे जो आपसकंडर थे अब वो ट्राइब सेस करेंगे इसके साथ मेरवाई साब की कतल का जो है सभी अक्यूज्ड जो है वो डेविल भी ब्रटू जस्टिस अजबे सही इंगले इतना ही तैना था आज की प्रेस्पी फिर ने थैंक यू मैं आप सब लोगों को टीसेर की इमेल की अड्रेस लिस्ट में होंगे जरूर तो पर फिर भी में पढ़ लेता हूँ जाबेद अहमद भट कोड अजमल खान सान अफ लेट हभिपुला भट रेजिडेंट अफ सोलीना बला अट प्रिजेंट अजाद बस्ति नटीपुरा स्रिनगर दूसरे का नाम है जहूर आमद भट अच्छली जो ट्रिगर चलाने वाला है वो जहूर है जो बेडरूम में गया था कोड बिलाल सन अफ लेट मुहमद रंजान भट रेजिडेंट अफ दंडर क्षा इसाइए की इन्वेस्टिकेशन के दोरान ये इंटिलिजेंस जेनरेट हुआ था तो इस इंटिलिजेंस को आगे डिवलप करके हमने अभी सीब्याइए की मदद कर दी उनकी प्रोक्लेम्ड आई, जस्टिस करें और बाकी की जो ट्राइब है, वो जो ट्राइल से भाग गए थे अब वो अचोड़ को सामना करें हमने कहा कि कि इसाइए की इंटेलिजंस के जरीह हमने ऑपरेसन के जरीह हमने पकड़ा और पकड़ के अभी CBI को इंफर्म किया, CBI कीटी में आचुकी है, अब उनको हमने हन्दवर कर चुके, अब वो ले जाएंगे, उनकी बाकी की करवाई, वो आगे करेंगे। पर चुके, वो अब लुद्वर करेंगे, अब हम आपको प्रेस बिफिंग में इतना ही कर पाएंगे। ताकि जो करेंगे। थैंक यूू। थांक यूू। थांक यूू। थांक यूू। थांक यूू।